साउथ अफ्रीका में मिले कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रोन के डर से दुनिया भर में प्रतिवन लगने शुरू हो गए हैं इसी वेरियंट पर चर्चक ले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शरीवार को अधिकारियों संग एक हाई लेवल बैठक की बैठक के दौरान पीम ने अधिकारियों को नए वेरियंट से अलट रहने के आदेश दियें इसके साथ ही पीम ने अधिकारियों को आदेश देते हुए कहा कि जिन राज्यों से केस ज़्यादा सामने आ रहे हैं वहां निगराने और कंटेन्मेंट जोन जैसे सकती ज़्यादा की जाएं लोगों को पहले से ज़्यादा एलट रहने के निर्देश दिये जाएं मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग जैसे नियमों का कडाई से पालन करवाया जाएं इसके अलावा बैटक के दोरान पीम ने अधिकारियों से कोरोना वैक्सिन की दूसरी डोज बढ़ाने और लोगों को समय पर वैक्सिनेट करने पर भी जोर दिया आपको बता दें कि इन दिनों दक्षिन अफ्रीका में मिले कोरोना के नए वैरियेंट को लेकर सभी देशों में हर कम्प मचा हुआ है वहीं देश में अब तक इस वैरियेंट के 22 संक्रमित मरीज सामने आ चुके हैं देश में मरीजों की वड़ती संक्या को देखते हुए दिली के स्तियम अरविंद केजरिवाल ने पीम से अपील की है कि कोरोना के इस घातक वैरियेंट को देखते हुए विदेशों से आवा गमन वाली हवाई यात्रा को रोक दिया जाए